कैसे हैं दोस्तों? आपकी तैयारी बहुत बेहतर चल रही है और आपकी तैयारी बेहतर से बेहतर बनाने के लिए आपको लगातार डेली वीडियो आपके लिए रीजनिंग मैथ का वीडियो लगातार आपको मिल रहा है और कुछ नए नए अपडेट्स जो भी आते हैं आपको बताया जा रहा है। इसलिए चैनल पर नए हो तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप बहुत कमाल की न्यूज़ पाने वाले हो और आपका स्कोर बहुत हाई होने वाला है। इस बार आप नवोदय में जरूर टॉप करेंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम टॉप फाइव क्वेश्चन लेकर आए हैं आपके लिए। टॉप फाइव क्वेश्चनों की सीरीज चल रही है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इससे Hard आपके एग्जाम में कोई प्रश्न नहीं आ सकता। अगर आपने पाँच में से तीन प्रश्न हिला दिया, कर दिया, तो समझ लीजिए आप पढ़ने में बहुत ठीक ठाक हैं और आपका नवोदय में कोई भी सिलेक्शन होने से रोक नहीं सकता। तो चलिए इसी बात पर क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने आ गया। जल्दी से बताइए कि इसका उत्तर क्या होगा। प्रश्न है, किसी वर्ग की भुजा, किसी वर्ग की भुजा को बीस प्रतिशत घटा दिया जाए तो उसके क्षेत्रफल में कितने परसेंट की कमी होगी? काफी इंपॉर्टेंट सवाल, जल्दी से बताएंगे, एक बार आप ट्राई करेंगे, उसके बाद बताइए कि इसका उत्तर क्या होगा। ठीक है, सभी प्रश्नों को आप नोट करिए, इसको जरूर प्रैक्टिस करिए। अगर सिलेक्शन लेना है तो प्रश्न को नोट करें और इसकी प्रैक्टिस करें, ठीक है, तभी आपका सिलेक्शन होगा, अन्यथा देखने से कुछ नहीं होता। ठीक, चलिए भूल जाते हैं। चलिए भाई, इसके हम आपको ट्रिक बता दे रहे हैं। ट्रिक क्या है? ट्रिक ये है, डायरेक्ट लिखिए two x minus x square upon hundred. जब भी किसी वर्ग कहे, वर्ग के लिए है बस, ठीक है, आप ध्यान रखिए, वर्ग कहेगा तभी ये ट्रिक काम करेगी, आयत कहेगा तो उसके लिए अगली ट्रिक है, आपको अगले सवाल में बताया जाएगा। किसी वर्ग कहे, वर्ग कहे भुजा को बीस परसेंट घटा दिया जाए, बढ़ाने के लिए यहाँ प्लस होगा, घटाने के लिए माइनस, बढ़ा दिया जाए या घटा दिया जाए, बस आप इसको ध्यान रखिए। तो उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की कमी या वृद्धि हुई, तो आप लगाएंगे two x minus x square upon hundred. Two into x का मान कितना होगा, बीस होगा, तो बीस दूना चालीस डायरेक्ट लिख दें, कोई दिक्कत नहीं होगी ना। बीस ये है, दो ये है, बीस दूनी चालीस हो गया, माइनस बीस के स्क्वायर कितना होता है जी, चार सौ होता है। ठीक है, यहाँ यक्स की जगह आप क्या रखेंगे, बीस बटे सौ, एक दो एक दो, चालीस में से चार घटाएंगे बचेगा कितना, छत्तीस, यानी आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होगा। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए भाई, जो चीज़ की कमी थी वो आपके सामने आ गई। एक आयत की लंबाई में दस प्रतिशत की वृद्धि करने तथा चौड़ाई में बीस परसेंट की कमी करने पर क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि अथवा कमी होगी। आयत से संबंधित सवाल आ गई। अभी तक हम क्या पढ़े, वर्ग, लेकिन अब आयत आ गई। एक बार आप ट्राई करिए, दिमाग लगाइए कि क्या होगा, उसके बाद आपको इसकी भी शॉर्ट ट्रिक बताई जाएगी। ठीक, एक बार ट्राई करिए, ट्राई करिए भाई, ट्राई करिए। चलिए चलिए भाई इसकी ट्रिक देखते हैं। इसकी ट्रिक क्या होगी, जो यहाँ वृद्धि दिया, जो कमी दिया, लंबाई और चौड़ाई, इन दोनों को हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, जो दिया लंबाई माइनस चौड़ाई, क्या लिखेंगे, लंबाई माइनस चौड़ाई, जो वृद्धि कहेगा, ठीक है, माइनस लंबाई गुणे चौड़ाई बटा सौ, ये इसकी ट्रिक है। ठीक, क्या ट्रिक है, लंबाई माइनस चौड़ाई माइनस लंबाई गुणे चौड़ाई बटा सौ, बस काम हो गया। लंबाई कितना है जी, दस है, तो यहाँ पर हम क्या रखेंगे, दस रखेंगे, माइनस चौड़ाई कितना है जी, बीस है, ठीक है, इसको टेन को सही से बना लेते हैं, दस, दस माइनस बीस माइनस लंबाई गुणे चौड़ाई टेन इंटू ट्वेंटी अपान क्या होगा, हंड्रेड, एक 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 बचा यहाँ दो, बीस में दस घटाएंगे तो क्या बचेगा, माइनस दस बचेगा, माइनस यहाँ क्या बचा दो, दस में दो जोड़ेंगे कितना हो जाएगा बारह, कितना हो जाएगा बारह, वो भी किस में आ रहा है, माइनस में आ रहा है, ठीक है, माइनस बारह, दोनों माइनस में है, ठीक है, दोनों सब्ट्रैक्ट में तो माइनस बारह, तो जब माइनस में आएगा तो कमी होगी, प्लस में आएगा तो वृद्धि होगी, तो इसमें क्या होगा, कमी है कि पूछ रहा है वृद्धि, तो क्या होगा, माइनस में तो कमी, कितने परसेंट की, बारह परसेंट की, यानी आपका बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। तो चलिए भाई इसका सोल्यूशन देखते हैं। कह रहा है एक सिनेमा घर की सीटों में 25 परसेंट की वृद्धि की गई तथा एक टिकट के मूल्य में भी 10 परसेंट की वृद्धि की गई, तब कुल कितने, तब कुल आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। तो अगर हम इसको ध्यान दें, अगर हम मान लेते हैं कि सिनेमा घर में 100 सीट थी, ठीक है, और जो एक सीट का मूल्य था वो भी 100 रुपये था, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मान लेते हैं कि सिनेमा घर में टोटल सीटें कितनी थी, 100 थी, और एक टिकट का मूल्य मान लेते हैं कि 100 रुपये था, तो अगर हम इसका गुणा करें तो 10,000 आएगा, मतलब उनको पहले 10,000 रुपये मिल रहा था, ठीक है। अगर हम कह रहा है कि 25% की वृद्धि कर दी जाए उसकी सीटों में तो 125 होगा, 100 के बजाय क्या होगा 125, क्योंकि पहले हमने 100 माना था, जब 25% वृद्धि करेगा तो 100 का 25% कितना होता है 25, तो 125, और मूल्य में भी 10% की वृद्धि तो यानी 110 हो जाएगा, ठीक है, 100 से 110 हो जाएगा। इसका गुणा करें तो 13,750 रुपये आ जाएगा। हमसे पूछ रहा है कि कुल आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि, अगर पूछता कितने रुपयों की तो हम जान जाते हैं कि 3,750 रुपए की, लेकिन पूछ रहा है कितने प्रतिशत की, तो हम इसको घटाएंगे, इसको घटाएंगे तो 3,750 आएगा। टोटल पहले की आय कितना थी, 10,000 थी, ठीक है, 10,000 थी, गुणे में क्या कर देंगे hundred percent, hundred percent, double zero cancel, ठीक है, एक जीरो इसमें गया भाई, बचा कितना 375 बटा दस, यहाँ 10 कब आया होगा जब यहाँ पर एक अंक के बाद पॉइंट रहा होगा, यानी three point seven five, three point sorry सैंतीस पॉइंट पाँच, सैंतीस पॉइंट पाँच, सैंतीस पॉइंट पाँच, ये आपका क्या हो जाएगा उत्तर, यानी आपका सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए भाई इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। काफी इंपॉर्टेंट सवाल हैं, सभी सवालों को आप नोट करते चलिए, हो सकता है कि आपके एग्जाम में यही सवाल आ जाए तो। चलिए तो चलिए भाई क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल। एक मेज को 255 में पंद्रह बेचने पर 15 परसेंट की हानि होती है, मेज का क्रय मूल्य क्या होगा? अगर आपने इसको नहीं लगा पाया तो समझ लीजिए कि बिल्कुल बिल्कुल गड़बड़ तैयारी आपकी है। 255 में बेचने पर 15 परसेंट की हानि होती है। एक बार आप ट्राई करेंगे उसके बाद हम आपको बता रहे हैं, ट्राई करिए भाई। चलिए बस बस टाइम हो गया। 255 लिखिए, क्रय मूल्य बराबर क्या होता है, विक्रय मूल्य गुणे सौ बटा सौ माइनस हानि, सौ में पंद्रह परसेंट की हानि मतलब पचासी, तो पाँच का नाम पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, इसको काटेंगे बीस बार जाएगा, सत्रह से इसको काटिए तो सत्रह का नाम सत्रह, सत्रह पच्चीस पचासी, ठीक है। पंद्रह गुणे बीस बराबर कितना आ जाएगा, तीन सौ, तीन सौ रुपये, यानी आपका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, काफी इंपॉर्टेंट सवाल आपके लिए आने वाली है। तो चलिए भाई इस वीडियो की लास्ट सवाल आपको पांच ही सवाल दिया जा रहा है ताकि आप काफी अच्छे से सवाल को ध्यान से नोट करें, उसकी प्रैक्टिस करें ताकि आपका पेपर में अधिक से अधिक नंबर आ सके। एक दुकानदार ने एक वस्तु सैंतालीस दशमलव दो पाँच रुपये में बेची तथा वस्तु के क्रय मूल्य के बराबर लाभ प्रतिशत लाभ प्राप्त किया, वस्तु का क्रय मूल्य क्या है? एक बार आप ट्राई करिए, उसके बाद हम आपको बता रहे हैं कि इसका उत्तर क्या होगा। सवालों को आप ज़रूर नोट करें जिससे आपके पेपर में और आप इसकी प्रैक्टिस करें ताकि आप पेपर में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाएं। प्रैक्टिस ज़रूर करिए, ज़रूर करिए, ज़रूर करिए, ठीक है। आपको मैंने बहुत क्वेश्चन दिए, बहुत क्वेश्चन दिए, सभी क्वेश्चनों की आप प्रैक्टिस कर लें तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपका नवोदय के एग्जाम ना निकले, ऐसा हो ही नहीं सकता, आपके हंड्रेड में से हंड्रेड आएंगे। तो चलिए भाई इसका सोल्यूशन देखते हैं। तो देखिए इसके लिए मैंने आपको एक ट्रिक बताया था कि जब उतने ही प्रतिशत का लाभ हो, जैसे वस्तु का क्रय मूल्य के बराबर लाभ हो, तो इसकी एक ट्रिक है। बाकी आप लॉन्ग मेथड लगाएंगे तो काफ़ी लंबी लगेगी सवाल। तो हम मानते थे कि सौ रुपये मान लीजिए, ठीक है, सौ का आधा क्या होता है पचास, पचास इसमें घटा दीजिए, पचास का आधा क्या होता है पच्चीस, पच्चीस को रूट में रखेंगे, प्लस कर देंगे विक्रय मूल्य, क्या होगा विक्रय मूल्य, ठीक है। और सौ का रूट क्या होता है दस, तो इसी से हम गुणा कर देंगे, ठीक है। ये इसकी ट्रिक थी, जब कहीं उतने परसेंट का लाभ हो उतने परसेंट की हानि हो। अगर यहाँ लाभ कहेगा तो यहाँ प्लस, हानि कहेगा तो यहाँ पर माइनस, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। यहाँ लिखेंगे ten into twenty five plus कितना twenty seven sorry forty seven point two five minus पचास, सब्ट्रैक्ट फिफ्टी, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। टेन इंटू ट्वेंटी फाइव में इसको जोड़ेंगे तो आएगा seventy two point eight five minus पचास, ठीक है।
मतलब अब इसका रूट चाहिए, इसका रूट क्या होता है टेन इंटू इसका रूट होता है एट पॉइंट फाइव, ये पचासी के स्क्वायर कितना होता है बहत्तर पचासी माइनस पचास, ठीक है। इसका गुणा करें कितना आ जाएगा पचासी माइनस पचास, पचासी में पचास घटाएं कितना बचेगा पैंतीस, यही आपको उत्तर होगा। तो दोस्त यहाँ पर आपकी ये सवाल समाप्त हो गई। ट्रिक को जरूर देख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है और इस टाइप के सवाल मैंने प्रैक्टिस सेट में कराया, आप जरूर करिए, जरूर करिए। ट्रिक बताया जिससे आप सवाल को चुटकियों में लगा सकते हैं बहुत आसानी तरीके से, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नहीं तो घाटा हो जाएगा आपका।